हेलो फ्रेंड्स, आज हम 2015 के mathematics subjective type question discuss करेंगे, short type and long type with solution and explanation in Hindi and English. हमने प्रीवियस वीडियो में फिजिक्स एंड केमिस्ट्री के सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन डिस्कस किए थे, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जाके आप देख सकते हैं। और भी प्रीवियस ईयर्स 2017-18 के ऑब्जेक्टिव solution अपलोड कर रखे हैं, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जाके देख सकते हैं। एंड 2020 के subjective and objective solution discuss कर रखे हैं, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ जाके देख सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट का रिक्वेस्ट था कि सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पे वीडियो बनाने के लिए, तो ये वीडियो आपके लिए है। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो तो आप चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें। तो चलिए क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे शॉर्ट टाइप क्वेश्चन से स्टार्ट है। पहला क्वेश्चन कह रहा है, सिद्ध करें कि four cot inverse three plus cosec inverse root five equal to pi. हमें यह प्रूफ करना है पाई। इसको दो तरह से कर सकते हैं, या आप क्या करें, इसे टेन में चेंज कर ले, क्योंकि टेन में फार्मूला लगा सकते हैं tan inverse x plus tan inverse y, या इसको आप साइन में चेंज करके sine inverse x plus sine inverse y का फार्मूला लगा लेंगे। मगर साइन में चेंज करना बहुत मुश्किल होगा, तो यहाँ पे स्पेस कम है। इसका सॉल्यूशन हमने पेज में किया है, ये गिवन क्वेश्चन है। यहाँ पे हमने क्या किया है, कॉट इनवर्स को टेन में चेंज कर लिया है, कॉसेक इनवर्स को भी टेन में। अगर इसको साइन में चेंज करके सॉल्व करेंगे तो बहुत टाइम कंज्यूम होगा, तो हमने यहाँ पे इसको टेन में चेंज किया है। तो कॉट इनवर्स थ्री को टेन में कैसे लिखेंगे, tan inverse one by three. Cosec inverse root five को साइन में कैसे लिखेंगे, sine inverse one by root five. इसे हमें क्या करना है, टेन इनवर्स में लाना है। तो आप डायरेक्ट भी ला सकते हैं, अगर आपको प्रॉपर्टी याद है तो डायरेक्ट आप tan inverse one by two लिख देंगे। अगर आपको प्रॉपर्टी याद नहीं है तो क्या करेंगे, इसको आप एंगल मान लेंगे थीटा, तो यहाँ से साइन थीटा क्या आ जाएगा, one by root five. Sine theta one by root five आ गया तो ये क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा, ये हाइपोटेनियस होगा। ये बेस कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा पाइथागोरस का यूज़ करके। तो यहाँ से टेन थीटा क्या आ जाएगा, पी बाई बी। यहाँ से थीटा क्या आ जाएगा, tan inverse one by two. तो आ गया यहाँ पे tan inverse one by two. अब यहाँ पे फॉर्मूला यूज़ करेंगे tan inverse x plus tan inverse y. तो हम जानते हैं tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला क्या होता है, tan inverse x plus y one minus x into y. तो यहाँ पे हमने यूज़ किया है।
One by three plus one by two by one minus one by three into one by two. तो इसको सॉल्व करेंगे फाइव बाई सिक्स आएगा, इसको सॉल्व करेंगे फाइव बाई सिक्स आएगा। तो five by six, five by six क्या होगा, वन हो जाएगा। ये फोर के मल्टीपल में चल रहा है, फोर टेन इनवर्स वन आ गया। हम जानते हैं टेन इनवर्स वन का वैल्यू क्या होता है, पाई बाई फोर। फोर से फोर कैंसिल, पाई आ गया। तो आपका ये प्रूव हो गया। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिर सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, मान निकाले। आपको डिटर्मिनेंट दिया हुआ है, इसका वैल्यू निकालना हमें। तो इसको आप डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं, या आप इसमें रो ऑपरेशन लगा लेंगे, आर वन में से are to को माइनस कर देंगे, फिर आर थ्री को माइनस कर देंगे, तभी भी सॉल्व हो जाएगा। या आप प्रॉपर्टी का यूज़ कर लेंगे यहाँ पे, आपके लिए वो ईजी होगा। तो हमने इसका भी सॉल्यूशन पेज में किया है क्योंकि यहाँ पे स्पेस कम है। तो यहाँ पे सेकेंड नंबर क्वेश्चन का सॉल्यूशन है, यहाँ पे डिटर्मिनेंट दिया हुआ है, हमने यहाँ पे ए को डेल्टा मान लिया क्योंकि डिटर्मिनेंट को डेल्टा से डिनोट करते हैं, तो डेल्टा इक्वल टू ये गिवन जो क्वेश्चन है ये हो जाएगा। हमने यहाँ पे क्या किया है, कॉलम ऑपरेशन लगाया है, कॉलम में ऑपरेशन लगाया है, ये कॉलम होता है, ये रो होता है। कॉलम थ्री में ये ऑपरेशन लगाया है, कॉलम थ्री में हमने कॉलम टू को ऐड किया, तो जैसे ही ऐड करेंगे ये कॉलम ऐसे ही रह जाएगा, वन वन वन, ये भी ऐसे ही रह जाएगा। इसमें क्या होगा, थर्ड कॉलम में ये ऐड कर रहे हैं तो ये ऐड हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ऐड करेंगे तो बी सी हो जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे A B plus A C, फिर इसको ऐड करेंगे तो ये भी हो जाएगा A B B C C A, फिर इसको ऐड करेंगे इसके साथ तो A B plus B C plus C A, ये हो जाएगा। अब यहाँ पे कॉलम थ्री देख रहे हैं, ये कॉलम थ्री जो है आइडेंटिकल है, यानी एक जैसा है। इसमें से हम क्या करेंगे, कॉमन ले लेंगे, A B plus B C plus C A common आ जाएगा, तो यहाँ क्या बचेगा, वन वन वन। तो आप डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टी पढ़े होंगे, जब कोई रो या कॉलम आइडेंटिकल हो या सेम हो तो उस केस में डिटर्मिनेंट का जो वैल्यू आएगा ज़ीरो आएगा। तो यहाँ पे कॉलम वन कॉलम थ्री क्या है, सेम है, तो इसलिए इसका वैल्यू क्या आएगा, डिटर्मिनेंट का वैल्यू ज़ीरो, ज़ीरो को इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो आएगा, तो आपका आंसर क्या आएगा, ज़ीरो आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिर थर्ड नंबर क्वेश्चन है, एक्स और वाई का मान निकालना है। एक्स प्लस वाई एक मैट्रिक्स दिया हुआ है, एक्स माइनस वाई एक दूसरा मैट्रिक्स दिया हुआ है, तो हमें एक्स एंड वाई का वैल्यू निकालना है। तो हम क्या करें, यहाँ पे एक्स प्लस वाई है, एक्स माइनस वाई है, दोनों को ऐड कर देंगे तो यहाँ से वाई वाई कैंसिल हो जाएगा, क्या आ जाएगा, टू एक्स आ जाएगा।
तो यहाँ से हमने इसको ऐड किया तो इसके मैट्रिक्स भी ऐड होंगे, तो यहाँ पे जो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट होंगे वो ऐड हो जाएगा। टेन हो जाएगा, seven three ten, zero plus zero zero, two plus zero two, five plus three eight. हमें एक्स का वैल्यू निकालना है, तो एक्स क्या हो जाएगा, सब एलिमेंट में क्या करेंगे, टू से डिवाइड दे देंगे, तो फाइव हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, वन हो जाएगा, फोर हो जाएगा। तो ये एक्स का मैट्रिक्स आ गया। फिर, फिर वाई निकालना है तो क्या करें, एक्स को इधर ट्रांसफ़र करेंगे, ये मैट्रिक्स में से एक्स को माइनस कर देंगे, सेवन जीरो टू फाइव, इसमें से माइनस करेंगे एक्स के मैट्रिक्स को, फाइव ज़ीरो वन फोर, तो ये कितना आ जाएगा, सेवन में से फाइव जाएगा, टू, ज़ीरो में से ज़ीरो, ज़ीरो आ जाएगा, फिर टू में से वन माइनस करेंगे वन आएगा, फिर फाइव में से फोर माइनस करेंगे वन आएगा, यानी वाई मैट्रिक्स जो होगा टू ज़ीरो वन वन और एक्स मैट्रिक्स होगा ये। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, यदि y equal to sine under bracket cos under bracket tan under bracket cot x तो d y by d x का मान निकालें। तो इसका हमें डिफ्रेंशिएशन करना है, आप डायरेक्ट नहीं करेंगे, स्टेप बाय स्टेप करेंगे, वो भी चैन रूल पर। इसका solution हमने पेज में किया है, यहाँ पे स्पेस कम है, यहाँ पे क्वेश्चन गिवन है, हमने डिफ्रेंशिएशन किया है चैन रूल पर। पहले क्या किया है, साइन के साथ जो एंगल है उसके रिस्पेक्ट में, फिर ये जो आया पार्ट इसका करेंगे डिफ्रेंशिएशन किसके रिस्पेक्ट में, जो कॉस के साथ एंगल है। फिर इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे किसके रिस्पेक्ट में, जो टेन के साथ एंगल है। फिर इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे किसके रिस्पेक्ट में, जो कॉट के साथ एंगल है। तो आपको ये डिफ्रेंशिएशन करते रहना है जब तक कि एक्स के रिस्पेक्ट में ना आ जाए। तो हम जानते हैं साइन का क्या होता है डिफ्रेंशिएशन, कॉस होता है, ये जो एंगल है ऐसे ही लिख देंगे। फिर यहाँ पे कॉस का डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं तो कॉस का क्या होता है, माइनस साइन, इसके साथ जो एंगल है वो ऐसे ही लिख देंगे। फिर टेन, टेन का हम जानते हैं क्या होता है, सेक स्क्वायर होता है, यहाँ पे जो एंगल है इसको ऐसे ही लिख देंगे। कॉट एक्स का क्या होता है differentiation, minus cosec square x. फिर हमने इसको क्या किया है, अरेंज करके लिखा है। D y by d x क्या हो गया, पहले इसको लिख दिया है, माइनस माइनस प्लस हो गया, फिर इसको लिखा, फिर इसको लिखा, फिर इसको लिखा, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि y equal to tan inverse x हो तो प्रथम सिद्धांत के नियम से d y by d x निकालें। यानी y equal to tan inverse x दिया हुआ है तो हमें d y by d x find करना है बाय यूजिंग फर्स्ट प्रिंसिपल। इसका solution पेज में क्या है, यहाँ पे स्पेस कम है, तो यहाँ पे क्वेश्चन गिवन है, तो हमने यहाँ पे y equal to tan inverse x को एफ एक्स माना है, function of x. First principle से डिफ्रेंशिएशन फाइंड करने के लिए हमें लिमिट का यूज़ करना पड़ता है, उसमें कुछ इंक्रीमेंट करते हैं फंक्शन में, फिर ओरिजिनल फंक्शन से उसको माइनस कर देते हैं जहाँ एच टेंड्स टू जीरो। तो यहाँ पे फंक्शन क्या है, तो यहाँ पे हमने फंक्शन क्या माना है, टेन इनवर्स एक्स को, तो क्या हो जाएगा differentiation of tan inverse x by d x क्या हो जाएगा, limit h tends to zero tan inverse function में क्या डालेंगे तो एक्स प्लस एच आ जाएगा एक्स के प्लेस पे, माइनस फंक्शन ऑफ एक्स यानी tan inverse x by h, limit h tends to zero क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे हमने फार्मूला यूज़ किया tan inverse a minus tan inverse b का, तो ये हो जाएगा फार्मूले से बाई एच। फिर यहाँ पे limit h tends to zero tan inverse, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, एच आ जाएगा, x x cancel by one plus x into x plus h. हमने यहाँ पे क्या किया है, one plus x into x plus h से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर दिया है, क्योंकि लिमिट को हमें सॉल्व करना है यहाँ पे। तो लिमिट का एक रूल होता है कि मल्टीप्लाई में हम फंक्शन को सेपरेट कर लेते हैं, तो, तो टेन इनवर्स इतना बाई ये, इसको हमने यहाँ पे सेपरेट किया है। फिर limit h tends to zero one by इसको हमने ऐसे ही रखा। तो आप लिमिट में पढ़े होंगे, अगर जो यहाँ पे एंगल में है वही यहाँ पे है तो आपका क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा जब एच टेंड्स टू जीरो हो। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो एंगल में है वही यहाँ पे है, एच टेंड्स टू क्या चल रहा है, जीरो चल रहा है, तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। फिर इसका हमें लिमिट पुट करके वैल्यू निकालना है, तो एच के जगह पे जैसे ही जीरो रखेंगे क्या हो जाएगा, x into x plus zero, इसको मल्टीप्लाई करेंगे क्या आ जाएगा, one by one plus x square. तो आपका ये फर्स्ट प्रिंसिपल से डिफ्रेंशिएशन सॉल्व हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स नंबर में हमें इंटीग्रेशन करना है e x into cos x d x. तो इसका भी हमने solution पेज में किया है। इंटीग्रेशन करना है ई पर power x cos x d x का, तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट पे इसको हम सॉल्व करेंगे। अब इंटीग्रेशन बाय पार्ट लगाएंगे किसके अकॉर्डिंग, इलेट रूल पे। इलेट रूल क्या कहता है, आई से इनवर्स फंक्शन, एल से लॉगरिथमिक, ए से अलजेब्रिक, टी से ट्रिग्नोमेट्रिक, ई से एक्सपोनेंशियल। यानी जो पहले आएगा उसे हम फर्स्ट फंक्शन मानेंगे, जो सेकेंड आएगा उसको सेकेंड फंक्शन मानेंगे। तो यहाँ पे क्या है, ट्रिग्नोमेट्रिक और एक्सपोनेंशियल है। तो, तो यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्रिक क्या है, पहले आ रहा है एक्सपोनेंशियल से, इसको फर्स्ट फंक्शन मानेंगे, इसको सेकेंड फंक्शन मानेंगे। तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट क्या कहता है, फर्स्ट फंक्शन को बाहर रखेंगे, सेकेंड फंक्शन का इंटीग्रेशन करेंगे, माइनस इंटीग्रेशन करेंगे differentiation of first function into second function का इंटीग्रेशन करेंगे, फिर ओवरऑल इसका इंटीग्रेशन करेंगे। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, ई पर पावर एक्स का ई पर पावर एक्स, यहाँ पे कॉस एक्स, कॉस एक्स का differentiation minus sine x, e पर पावर एक्स का इंटीग्रेशन ई पर पावर एक्स डी एक्स। फिर इसको क्या करेंगे हम, इंटीग्रेशन बाय पार्ट यूज़ करेंगे। तो ये फर्स्ट फंक्शन, ये सेकेंड फंक्शन सॉल्व करेंगे तो ये आएगा। तो इसको हमने ऐसे ही लिखा है। फिर, फिर इसको इंटीग्रेशन बाय पार्ट पे हम सॉल्व करेंगे तो पहला फंक्शन ये और दूसरा फंक्शन ये, तो ये आएगा। तो इसको जैसे ही हम सॉल्व करेंगे यहाँ पे integration of cos x e पर पावर एक्स डी एक्स, इसको हमने क्या माना था, आई माना था यहाँ पे, तो इसको आई रखेंगे। अब आई जैसे ही यहाँ ट्रांसफ़र होगा तो कितना हो जाएगा, टू आई आ जाएगा। और यहाँ पे क्या है, ई पर पावर एक्स कॉमन है तो ई पर पावर एक्स कॉमन लिया तो क्या बचेगा, sine x plus cos x. तो यहाँ पे इंटीग्रेशन निकालना है तो क्या हो जाएगा, ई पर power x sine x plus cos x by two, ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन नंबर क्वेश्चन है, यदि a vector equal to two i minus three j minus five k तथा b vector equal to minus seven i plus six j plus eight k, तब A vector cross B vector का वैल्यू निकालना है। तो इसका भी हमने पेज में solution किया है। तो यहाँ पे वेक्टर गिवन है, vector A vector B given है। Vector A cross vector B निकालने के लिए आपको डिटर्मिनेंट का यूज़ करना होगा। ये आई जे के हो गया, तो हमने आई जे के यहाँ पे लिखा है, फिर इसका कोफिशिएंट, इसका कोफिशिएंट, इसका कोफिशिएंट यहाँ पे लिख दिया, फिर आई जे के का जो यहाँ पे कोफिशिएंट्स है उसको हमने यहाँ पे लिखा है। फिर यहाँ पे क्रॉस करेंगे कैसे, आई को क्या करेंगे, छुपाएंगे। यहाँ पे हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, eight into minus three minus twenty four, फिर माइनस फार्मूले का सिक्स इंटू माइनस फाइव यानी प्लस थर्टी, तो कितना हो जाएगा minus twenty four plus thirty I, जिसको हमने छुपाया उसको लिखेंगे। फिर ये माइनस फार्मूले का, अब यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम जे को छुपाएंगे, आई और के का कोफिशिएंट दिख रहा है उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे, तो एट इंटू टू करेंगे सिक्सटीन, फिर माइनस फार्मूले का minus seven into minus five plus thirty five, अब फार्मूले का माइनस तो माइनस थर्टी फाइव हो जाएगा, तो sixteen minus thirty five J plus K को छुपाएंगे, जो कोफिशिएंट दिख रहे हैं उसको क्रॉस करेंगे, सिक्स टू या ट्वेल्व माइनस फार्मूले का minus seven into minus three minus twenty one हो जाएगा। तो यहाँ से इसको हम सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा सिक्स आई, फिर इसमें से माइनस करेंगे तो माइनस नाइनटीन आएगा, minus minus plus nineteen J हो जाएगा, फिर इसको माइनस करेंगे तो माइनस नाइन के हो जाएगा, यानी A vector cross B vector का वैल्यू आपका ये होगा, तो यही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट नंबर क्वेश्चन है, ए सेवेंटी फाइव परसेंट मामले में सत्य बोलता है तथा बी एट्टी परसेंट मामले में, तो किसी एक ही तथ्य पर यानी एक ही स्टेटमेंट पर दोनों में विरोधाभास होने की क्या प्रायिकता है। यानी ए जो है सेवेंटी फाइव परसेंट केसेज में सही बोलता है, बी जो है एट्टी परसेंट केसेज में सही बोलता है। तो हमें यहाँ पे ए एंड बी का प्रोबेबिलिटी फाइंड करना है, एक ही स्टेटमेंट पर कौन कितना सही कहता है। तो इसका भी solution हमने पेज में लिखा है, यहाँ पे स्पेस कम है। हमें गिवन था ए सेवेंटी फाइव परसेंट केसेज में सही कहता है, यानी प्रोबेबिलिटी ऑफ ए क्या हो जाएगा, सेवेंटी फाइव बाई हंड्रेड हो जाएगा।
यानी सौ में से पचहत्तर बार ये सही कहता है, तो झूठ कितने बार कहता होगा, यानी वन में से माइनस कर देंगे, तो जैसे ही माइनस करेंगे ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड आ जाएगा। फिर ये भी गिवन था, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी क्या दिया हुआ था, एट्टी परसेंट, यानी बी जो था सौ में से अस्सी बार सही कहता है, तो झूठ कितने बार बोलेगा, वन में से माइनस कर देंगे ट्वेंटी बाई हंड्रेड। तो दोनों का प्रोबेबिलिटी निकालना है एक ही स्टेटमेंट पे कौन कितना सच है। अगर ए एक ही स्टेटमेंट पे सच कह रहा है तो बी झूठ कहता होगा, या या के लिए प्लस यूज करेंगे। अगर बी सच कह रहा होगा उसी स्टेटमेंट को तो गलत कह रहा होगा। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए हमने यहाँ पे निकाला है, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी डैश हमने यहाँ पे निकाला है, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी हमने यहाँ पे निकाला है, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए डैश क्या था ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड। अब यहाँ से सॉल्व कर लेंगे, आंसर आपका आ जाएगा सेवन बाई ट्वेंटी परसेंट, तो आपका ये आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब यहाँ पे लॉन्ग टाइप क्वेश्चन आ गया, यहाँ पे नाइन से लेकर ट्वेल्व तक लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है। तो यहाँ पे नाइन नंबर क्वेश्चन कह रहा है इंटीग्रेशन करना है जीरो से पाई बाई फोर में sine square x d x. इसका सॉल्यूशन हमने पेज में किया है। हमें इंटीग्रेशन करना है जीरो से पाई बाई फोर में, तो हमने यहाँ पे फार्मूला यूज़ किया है। तो हम जानते हैं one minus cos two x का फार्मूला होता है टू साइन स्क्वायर एक्स, तो टू को हमने बाई में ट्रांसफ़र किया इंटू डी एक्स। अब इसको सेपरेट कर लेंगे अलग अलग, वन बाई टू हो जाएगा, ये minus cos minus cos two x by two हो जाएगा, जीरो से पाई बाई फोर। यहाँ वन बाई टू बाहर निकलेगा, कांस्टेंट है, तो यहाँ पे क्या बचेगा वन। इसका इंटीग्रेशन करेंगे डी एक्स के साथ, एक्स आएगा, लिमिट क्या है जीरो से पाई बाई फोर माइनस ये वन बाई टू क्या है कांस्टेंट है तो कॉमन आ जाएगा। तो कॉस एक्स का निकालेंगे यहाँ पे इंटीग्रेशन, कॉस एक्स का इंटीग्रेशन करेंगे क्या हो जाएगा साइन टू एक्स हो जाएगा। अब इसके साथ जो एंगल में कांस्टेंट है वो क्या आ जाएगा डिनोमिनेटर में आ जाएगा, लिमिट जीरो से pi by four. Limit put करेंगे, पहले क्या पुट करेंगे pi by four minus zero, pi by four यहाँ पे पुट करेंगे तो टू से पाई बाई फोर कैंसिल हो जाएगा, पाई बाई टू बचेगा, माइनस फिर जीरो पुट करेंगे साइन जीरो। हमने यहाँ पे टू को मल्टीप्लाई करके वन बाई फोर लिखा है, तो इसको जैसे ही सॉल्व करेंगे क्या आ जाएगा, pi by eight minus one by four, तो ये आपका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अवकल समीकरण यानी डिफरेंशियल इक्वेशन दिया हुआ है, हमें इसका solution निकालना है। तो यहाँ पे दो क्वेश्चन है, एक ये रहा, एक ऑप्शन में है। तो हमने यहाँ पे दोनों का solution लिखा है एक्सप्लेनेशन के साथ। पहले इसका देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन गिवन है डिफरेंशियल इक्वेशन का, हमने इसको क्या किया है, अरेंज किया है। X minus y d y, इसको इधर ट्रांसफ़र किए, x plus y d x हो गया। फिर d y by d x इधर ट्रांसफ़र किए, एक्स प्लस वाई इसके नीचे एक्स माइनस वाई। अब यहाँ से आप देखेंगे तो ये होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन के फॉर्म में, क्योंकि ऊपर भी डिग्री सेम है नीचे भी सेम है। तो इसको हम किस टाइप से सॉल्व करेंगे, y equal to v x मानेंगे। फिर इसको क्या करेंगे, x के रिस्पेक्ट में दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो क्या आ जाएगा, d y by d x equal to v d x, ये प्रोडक्ट रूल पर टूटेगा, plus x d v by d x. तो यहाँ से क्या आ जाएगा, d y by d x equal v plus x d v by d x. इसको हमने इक्वेशन टू माना है, इसको हमने वन माना है। अब फ्रॉम इक्वेशन वन से, यानी ये इक्वेशन से d y by d x क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वाई के जगह पर हमने क्या वैल्यू पुट किया है, we x. तो यहाँ से d y by d x क्या आ जाएगा, यहाँ पे हमने एक्स कॉमन लिया है तो one plus v one minus v बच जाएगा, एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से फिर हमने इक्वेशन टू को यूज़ किया, d y by d x के जगह पे क्या पुट किए, v plus x d v by d x equal to one plus v by one minus v. फिर ये जो v है इसको हमने इधर ट्रांसफ़र किया है, माइनस we हो गया। तो x d v by d x equal to क्या आ जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे ये आ जाएगा, x d v by d x क्या आ जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो one, one plus v square by one minus v. फिर इसको हमने सेपरेट किया है, v वाले टर्म को एक जगह किया है, एक्स वाले टर्म को इधर किया है, दोनों तरफ क्या ले लेंगे, इंटीग्रेशन ले लेंगे। फिर इसको हमने सेपरेट किया है, one by one plus v square d v, तो ये हो जाएगा minus v by one plus v square d v. इधर क्या हो जाएगा, integration of d x by x.
तो हम जानते हैं one by one plus x square d x का क्या होता है इंटीग्रेशन टेन इनवर्स एक्स, मगर यहाँ पे क्या है भी है तो टेन इनवर्स भी हो जाएगा माइनस, तो इसको हमने सब्स्टिट्यूशन मेथड से किया है, फिर उसके बाद इसको डिफ्रेंशिएट किए डी वी के रिस्पेक्ट में, तो two v d v equal to d t, d v यहाँ से क्या आ जाएगा d t by two v. तो हमने यहाँ पे पुट कर दिया d t by two v, v से we cancel, फिर यहाँ पे वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा लॉग एक्स प्लस कांस्टेंट होगा यहाँ पे। टेन इनवर्स भी को हमने क्या लिखा है, भी को हमने माना था ऊपर y by x minus one by two, तो यहाँ से क्या बचेगा d t by t, one by t का क्या होगा log t equal log c plus constant. फिर इसको हमने ऐसे ही लिखा है minus one by two log t को हमने क्या माना था वन प्लस we square, यहाँ पे लिख दिया लॉग एक्स प्लस सी। फिर, फिर इसका आगे solution है, फिर यहाँ पे हमने किया है tan inverse y by x minus one by two log one plus v square था वहाँ पे, तो वी को हमने क्या माना था वाई बाई एक्स, तो y square by x square equal to log x. फिर इसको हमने ऐसे ही लिखा है minus one by two log, इसको सॉल्व करेंगे ये आएगा equal to log x plus constant था, इसको हमने ऐसे ही लिखा है माइनस वन बाई टू, इसको क्या करेंगे लॉग ए बाई बी का फॉर्मूला क्या होता है log a minus log b, तो ये हो जाएगा equal to log x plus constant. फिर इसको ऐसे ही लिख देंगे minus one by two log x square plus y square minus one by two से मल्टीप्लाई किया यहाँ पे, फिर इसको कर देंगे माइनस वन बाई टू से मल्टीप्लाई तो प्लस हो जाएगा, ये प्लस होगा यहाँ पे, इक्वल टू क्या होगा लॉग एक्स प्लस सी, ये भी प्लस होगा। इसको हमने ऐसे ही लिखा है minus one by two log x square plus y square log x equal to log x plus c, log x log x cancel हो जाएगा, इक्वल में क्या बचेगा सिर्फ कांस्टेंट बचेगा, बाकी ये जो बचा इसको हमने ऐसे ही लिखा है। तो ये आपका फाइनल solution होगा।
फिर टेन नंबर क्वेश्चन का ये ऑप्शनल क्वेश्चन है, d y by d x plus y by x equal to y square by x square, इसका हमें solution निकालना था। तो ये भी क्या है, होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन के फॉर्म में है। तो यहाँ भी हम क्या मानेंगे, y equal to v x, तो यहाँ से v क्या आ जाएगा, y by x। फिर इसको क्या करेंगे, दोनों साइड x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो आ जाएगा d y by d x v plus x d v by d x. फिर क्या करेंगे, इसको पुट करेंगे ये गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन में, तो क्या हो जाएगा, v plus x d v by d x plus v, इसको हमने v माना था, इक्वल टू we square, ये y by x v था उसका स्क्वायर है। फिर ये क्या हो जाएगा, v plus v two v x d v by d x equal to v square. फिर यहाँ से क्या आ जाएगा, x d v by d x equal to v square minus two. फिर हमने क्या किया, ये v वाला टर्म है इसको डी वी के डिनोमिनेटर में ले गए, ये x वाले टर्म को हमने एक जगह लिखा है। फिर दोनों साइड इंटीग्रेशन किए, तो यहाँ पे देख रहे हैं डिनोमिनेटर क्या स्क्वायर के फॉर्म में है, तो यहाँ पे हम स्पेशल इंटीग्रेशन का फॉर्मूला लगाएंगे। इसको स्क्वायर के फॉर्म में हम ऐसे लिख सकते हैं, v square minus two v plus one minus one हमने यहाँ पे किया है, equal to d x by x. फिर इसको हम लिख सकते हैं v square minus two v plus one को we minus one का whole square minus one equal to integration d x by x. फिर इसका इंटीग्रेशन हम जानते हैं स्पेशल इंटीग्रेशन से, d x by x square minus a square हो तो क्या होता है, one by two a log x minus a by x plus a. तो यहाँ पे एक्स के जगह पे क्या है, we minus one, ए के जगह पे क्या है, वन, तो one by two into one हो जाएगा, log v minus one minus one v minus one plus one equal to क्या हो जाएगा, वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन लॉग एक्स, यहाँ पे कुछ कांस्टेंट आएगा, इसको सॉल्व करेंगे ये आएगा। हमने यहाँ पे v का वैल्यू पुट किया है y by x log x, constant को क्या माना है, एक अनदर कांस्टेंट माना है लॉग के, क्योंकि, क्योंकि जब भी आप डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व कर रहे हो, अगर L H S R H S में लॉग का टर्म आ रहा हो तो आप कांस्टेंट भी क्या माने, लॉग माने, क्योंकि आपका फर्दर जो solution होगा इजी हो जाएगा, लॉग लॉग कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन बाई टू लॉग, इसको हमने solution किया है, इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा। तो यहाँ पे हमने फार्मूला यूज़ किया है log a plus log b equal to log a into b, यानी log x into k।
ये जो बेस है इसके पावर में जाएगा, तो पावर जैसे ही आएगा one by two, one by two को क्या लिखते हैं हम, रूट लिखते हैं, इक्वल टू क्या हो जाएगा लॉग एक्स इंटू के। ए को क्या करेंगे, ट्रांसफ़र करेंगे पावर पे, तो ये आ जाएगा। यहाँ से लॉग लॉग कैंसिल, तो आपका ये आंसर आ जाएगा। आगे भी सॉल्व हो सकता था मगर यहाँ भी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवन नंबर क्वेश्चन है, सरल रेखा के समीकरणों को प्राप्त करें जो दोनों सरल रेखाओं, ये आपका लाइंस दिया हुआ है कार्टेशियन फॉर्म में, पर लंब है और उनके प्रतिच्छेद बिंदु से गुजरती है। तो हमें इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन निकालना है जो इस दोनों लाइन पे क्या है, परपेंडिकुलर है, और जो पास कर रहा है ये टू लाइन है उसके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से पास कर रहा है। तो इसका भी solution हमने पेज में किया है। हमें गिवन था लाइन कार्टेशियन फॉर्म में, एक ये था, दूसरा लाइन ये था। तो solution में तो हम जानते हैं अगर लाइन कार्टेशियन फॉर्म में हो यानी इस टाइप से या इस टाइप में हो, अगर दोनों परपेंडिकुलर हो तो उस केस में आपका क्या होगा, ये डिटर्मिनेंट का वैल्यू ज़ीरो होगा। X two minus x one, y two minus y one, z two minus z one, a one b one c one, a two b two c two, इसका डिटर्मिनेंट फाइंड करेंगे तो ज़ीरो आएगा। और इक्वेशन ऑफ लाइन जो होगा ये हो जाएगा। अब तो हमें फाइंड करना होगा पहले x one, x two, y one, y two, z one, z two. तो यहाँ पे क्या है, इक्वेशन से हम कंपेयर करेंगे तो एक्स वन क्या आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा, वाई वन क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, जेड वन क्या आ जाएगा, माइनस टू आ जाएगा। फिर इस इक्वेशन को इससे हम कंपेयर करेंगे तो एक्स टू क्या आ जाएगा, यहाँ पे कुछ नहीं तो ज़ीरो होगा। फिर वाई टू क्या आ जाएगा, सेवन आ जाएगा। जेड टू क्या हो जाएगा, जेड टू क्या हो जाएगा, माइनस सेवन हो जाएगा। फिर ये जो डिनोमिनेटर में है ये क्या है, ए वन है, बी वन है, सी वन है, ये है A two B two C two. तो यहाँ पे हमें सब वैल्यू मिल गया। अब पुट करेंगे वैल्यू, तो यहाँ पे जितने वैल्यू थे यहाँ पे हमें मिल गया है। पहले हमें चेक करना होगा ये डिटर्मिनेंट का वैल्यू ज़ीरो आता है या नहीं। तो डायरेक्ट आप क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। फर्स्ट रो के अलॉन्ग हम इसको सॉल्व कर रहे हैं, तो वन इंटू क्या हो जाएगा, इसके कॉलम को हटाइए, रो को हटाइए, ये एलिमेंट बचेगा, इसका डिटर्मिनेंट लेंगे, क्रॉस करेंगे, ये आएगा। माइनस फार्मूले का फोर रखेंगे, तो फोर के कॉलम को हटाइए, रो को हटाइए, ये चार एलिमेंट बचेगा, इसका डिटर्मिनेंट लेना है तो ये आएगा।
फिर माइनस फाइव, तो इसके कॉलम को हटाइए, रो को हटाइए, इसका डिटर्मिनेंट लीजिए क्रॉस करके, तो ये आएगा। इसको आप सॉल्व करेंगे तो ज़ीरो आ जाएगा। ये जो वैल्यू ज़ीरो आ रहा है इसका मतलब क्या है, जो इक्वेशन ऑफ लाइन है वो हमें निकालना होगा ज़ीरो से इक्वेट करके। तो इसको हम सॉल्व करेंगे। एक्स माइनस एक्स वन हमने अभी ऊपर लिखा था, इक्वेशन ऑफ लाइन कैसे निकालेंगे। एक्स वन क्या आया है, माइनस वन, तो एक्स माइनस एक्स वन क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस वन हो जाएगा। फिर y minus y one, y one क्या है, थ्री है तो माइनस थ्री हो जाएगा। फिर जेड, फिर z minus z one, z one कितना था, माइनस टू, प्लस टू हो जाएगा। फिर यहाँ पे क्या था, a one b one c one, तो ए वन कितना है, माइनस थ्री टू वन। फिर यहाँ पे क्या था, a two b two c two, a two कितना है one, b two, a two कितना है one, b two minus three, c two two है। यहाँ पे हमने पुट किया, इसको सॉल्व करेंगे तो जैसे यहाँ पे सॉल्व किए हैं वैसे ही करेंगे सॉल्व। फर्स्ट रो के लॉन्ग सॉल्व करेंगे तो हम एक्स प्लस वन लेंगे, तो इसके कॉलम को हटाएंगे, रो को हटाएंगे, ये चार एलिमेंट बचे उसका डिटर्मिनेंट लेंगे, इसको क्रॉस करेंगे, ये आएगा माइनस फॉर्मूले का। इसको अगर लेते हैं वाई माइनस थ्री, इसके कॉलम को हटाएंगे, रो को हटाएंगे, ये चार एलिमेंट बचे, इसका डिटर्मिनेंट लिखेंगे। फिर जेड प्लस टू लेंगे तो इसके कॉलम को हटाएंगे, रो को हटाएंगे, ये चार एलिमेंट बचे, इसका डिटर्मिनेंट लेंगे, ये आएगा, इसको जीरो से इक्वेट करेंगे। तो जैसे ही सॉल्व करेंगे आपका आएगा seven x plus seven y plus seven z equal to zero. यहाँ से सेवन क्या होगा, कॉमन हो जाएगा, x plus y plus z equal to zero. तो सेवन से अब क्या करेंगे, इधर डिवाइड दे देंगे, ज़ीरो हो जाएगा। तो x plus y plus z आपका क्या होगा, इक्वेशन ऑफ लाइन होगा, जो गिवन इक्वेशन ऑफ लाइन पे परपेंडिकुलर होगा और उसके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से पास कर रहा होगा। तो आपका ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये लास्ट क्वेश्चन है, कह रहा है न्यूनतमीकरण करें, यानी मिनिमाइज करना है। जेड का वैल्यू दिया हुआ है, जबकि आपका इन इक्वेशन दिया हुआ है x plus two y less than और इक्वल एट। फिर दूसरा इन इक्वेशन दिया हुआ है three x plus two y less than और इक्वल ट्वेल्व। एक्स आपका क्या है, एक्स यहाँ पे क्या है, ग्रेटर और इक्वल ज़ीरो है, वाई क्या है, ग्रेटर और ज़ीरो इक्वल है। ये देने का मतलब क्या हुआ, आपका जो रीजन बनेगा पहले क्वाड्रेंट में ही बनेगा। तो हमने इसका सॉल्यूशन पेज में किया है।
तो यहाँ पे ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन का solution है, मिनिमाइज करना है z equal to minus three x plus three y पे। गिवन इन इक्वेशन दिया हुआ है। इसको हमने क्या किया है, जैसे आप इक्वेशन सॉल्व करते हैं क्लास टेन में किए होंगे उसी तरह करना है। इसको इक्वेशन वन माना है। इस, इसको फिर क्या करेंगे, इंटरसेप्ट फॉर्म में चेंज कर लेंगे। यहाँ पे हमें वन बना लेना है क्योंकि इंटरसेप्ट में जैसे ही चेंज करेंगे आपको पॉइंट दिखने लगेगा, इजी सॉल्व कर लेंगे। फिर ये सेकेंड इक्वेशन है, इसको भी हमने इंटरसेप्ट में चेंज किया है। ट्वेल्व से क्या किए, इसमें डिवाइड दे दिए तो क्या आ जाएगा, x by four plus y by six equal to one. तो यहाँ से भी आपका ये आ गया। तो यहाँ से आपका पॉइंट क्या आ जाएगा, पहला पॉइंट क्या आ जाएगा, तो यहाँ पे एक्स एक्सिस पे जो पॉइंट होगा एट ज़ीरो, वाई एक्सिस पे जो पॉइंट होगा ज़ीरो फोर। फिर इस इक्वेशन से हम पॉइंट निकाल सकते हैं। एक्स एक्सिस पे क्या होगा फोर ज़ीरो, वाई एक्सिस पे क्या होगा ज़ीरो सिक्स। अगर आपको ऐसे नहीं आता है सॉल्व करने तो आप क्या करें, एक एक करके वैल्यू पुट करें और वाई का निकालें। एक्स जगह पे ज़ीरो रखेंगे वाई का निकल जाएगा, वाई के जगह पे आप ज़ीरो वैल्यू पुट करेंगे एक्स का निकल जाएगा, वहाँ से पॉइंट आ जाएगा। आपको दो ही पॉइंट निकालने हैं, अगर दो इक्वेशन है तो दो ही पॉइंट निकालने हैं, अगर तीन इक्वेशन है तो दो से ज़्यादा पॉइंट निकालने होंगे। फिर इसी तरह आप इसमें वैल्यू पुट करेंगे एक्स का तो वाई का निकलेगा, वाई का पुट करेंगे तो एक्स का निकलेगा। अगर आप इंटरसेप्ट में चेंज करते हैं तो आपको सॉल्व करना आसान हो जाएगा। फिर यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे क्योंकि इससे हमें पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिल जाएगा, ये दोनों ग्राफ कहाँ पे कट रहा है। तो हमने क्या किया, इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट किया है। यहाँ पे जो पहला इक्वेशन है इसको सेकेंड इक्वेशन से माइनस किया है। तो यहाँ two, two y two y क्या होगा, तो यहाँ से two y two y cancel हो जाएगा। यहाँ से क्या हो जाएगा, three x minus x two x आ जाएगा, equal twelve minus eight four आ जाएगा, फोर आ जाएगा। तो यहाँ से एक्स का वैल्यू आ जाएगा टू। फिर टू जैसे ही पुट करेंगे इक्वेशन वन में आपका वाई आ जाएगा, वाई का वैल्यू आ जाएगा थ्री आ जाएगा। अब हम इसका इसका क्या करेंगे, ग्राफ प्लॉट करेंगे। आपको ग्राफ प्लॉट जो करना है केयरफुली करना है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट स्केल बहुत छोटा छोटा ले लेते हैं, एक एक दो दो का, तो ग्राफ बहुत छोटा बन जाता है। आपको जो ग्राफ लेना है जिस तो जो आपके पॉइंट्स होंगे उसी के हिसाब से आपको उसी के मल्टीपुल में आपको ग्राफ खींचना है। जैसे हम मेरा पॉइंट क्या था, फोर था, सिक्स था, एट था, तो हमने दो दो के डिफरेंस पे पॉइंट लिया है, टू फोर सिक्स एट, ऐसी टू फोर सिक्स एट। तो पहला, तो पहले लाइन का पॉइंट क्या था, एट ज़ीरो एक्स एक्सिस पे, ज़ीरो फोर वाई एक्सिस पे। तो ये पहले लाइन का ग्राफ आ गया, वो पहला लाइन हम लिख देंगे यहाँ पे। अब पहला लाइन क्या कह रहा था, लेस था, यानी नीचे की तरफ आएगा। लेस का मतलब क्या, ये ग्राफ नीचे की तरफ आएगा। फिर इस ग्राफ, फिर सेकेंड लाइन का पॉइंट्स क्या था, फोर जीरो एक्स एक्सिस पे, ज़ीरो सिक्स वाई एक्सिस पे। इसका इक्वेशन क्या था, three x plus two y less than equal twelve था। तो इस इक्वेशन में भी क्या है, लेस देन लगा हुआ है, तो ये ग्राफ क्या आएगा, नीचे की तरफ आएगा। अब देखेंगे दोनों का जो कॉमन रीजन क्या बन रहा है, तो ये दोनों का एरो इस पार्ट में आ रहा है, इस लाइन का देख रहे हैं यहाँ पे आ रहा है और इस लाइन का यहाँ पे आ रहा है। और फिर कह रहा था एक्स क्या है आपका, जीरो से बड़ा है तो ये आएगा, वाई क्या है, वाई भी जीरो से बड़ा, ये आएगा, यानी ये रीज़न आएगा आपका ए बी सी डी। तो ये रीज़न में आपको क्या निकालना है, मिनिमम वैल्यू निकालना है। तो जो भी कॉर्नर पॉइंट होगा, पिक पॉइंट, उसको चुनना है। तो हमने यहाँ पे क्या किया है, कॉर्नर पॉइंट्स लिखा है, जहाँ पे वैल्यू निकालना है मिनिमम, जेड का वैल्यू। तो पहला पॉइंट क्या था, ए था ज़ीरो फोर, फिर बी क्या था टू थ्री, ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है जो आपका एक्स वाई वैल्यू आया है, वही पॉइंट है ये। फिर सी क्या है फोर जीरो, डी क्या है यहाँ पे ओरिजिन है ज़ीरो ज़ीरो। तो एक एक करके इसमें वैल्यू पुट करेंगे, तो यहाँ पे ज़ीरो फोर पुट करेंगे तो यहाँ पे ज़ीरो रखेंगे ज़ीरो होगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फिर टू थ्री जैसे ही पुट करेंगे minus six plus nine three आ जाएगा। फिर फोर जीरो जैसे ही पुट करेंगे minus twelve plus zero minus twelve, zero zero जैसे ही पुट करेंगे ज़ीरो प्लस ज़ीरो ज़ीरो आ जाएगा। तो इस, तो इसमें देखना है सबसे कम वैल्यू किस पे है, इस पॉइंट पे है माइनस ट्वेल्व। तो मिनिमम वैल्यू जो होगा इस रीजन का माइनस ट्वेल्व होगा किस पॉइंट पे, फोर ज़ीरो पे। तो ये आपका आंसर होगा। तो स्टूडेंट हमने यहाँ पे टोटल ट्वेल्व क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, जिसमें short type plus long type दोनों थे। अगर वीडियो हेल्पफुल हो तो आप ज़रूर चैनल को सपोर्ट करें। If any doubts regarding this question then please comment your question in the comment box. I try to reply your answer. Thanks for watching.